तो चलिए स्टुडेंट्स आज हम अपना एक्सराइज नेक्स स्टार्ट कर रहे हैं 12.2 ठीक है अनली एक कॉश्चन में यहां पर समझा रहा हूं एक और कॉश्चन वह ऐसा ही होगा वह आपको एक बार सैल्फ करके देखना होगा इसकी पीडिया फाइल बनाके फिर मैं कल आ आए कि एक एरिया ओफ ट्राइंगल कॉडिदेटल फाइंड आउट करना है ठीक है इसकी साइड सापको गीवन है बीसी ट्वैल मीटर सीदी फाइफ मीटर दी एट मीटर एड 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 नाइन मीटर एंड एंगल सी इक्वल्स तु आपको गीवन है कितने डिगरी 90 डिगर तो हमने बेस ट्वैल ले लिया यह आपके पास एड फाइफ हो गया हमने ज्वाइन कर दिया विकोज यह एंगल कितने डिगरी का है 90 डिगरी का ठीक है तो एक डाइगनल आपको मिल गया तो क्वाडिलेटल है लेकिन इसके बिट्विन दो ट्राइंगल आपके पास बन ठीक है तो कैसे फाइंड आउट करते हैं वह देखें बी सीडी इसे राइट आइंगल ट्राइंगल और नाट विकोज वन आइंगल इस नाइंट डिगरी ठीक है इसका बेस ट्राइल हो गया पर्पेंडिकुलर कितना हो गया 5 तो यूजिंग पाइथागोरस थेरम हमने उस पास बीडी 13 मीटर आ गया बीडी कितना आगया आपके पास 13 मीटर ठीक है फिर हमने इस ट्राइंगल के एरिया यूजिंग फॉर्मूला भी फाइंड आउट कर सकते हो यूजिंग राइट आइंगल ट्राइंगल के रही हा आपेन टू बेसिंटु आइट से भी फाइंड का सकते हो हिरोनश चैप्टर चल रहा है थो हमने हिरोनश फॉर्मुला लगा दिया यह देखिए यहाँ पर हमने हिरॉनश फॉर्मुला ट्वैलब फाइफ और ठाटीन साइड लेके उसका एरिया निकाल दिया कितना गया 30 मीटर स्केर दूसरी ABD triangle ले लिए उसकी side 98 और 13 हो गई उसका area हमने निकाल दिया कितना आ गया 6 root 35 लेकिन अब यह दोनों पेटा add नहीं हो सकते because यह root में time है तो हमने क्या क्या 35 का square root find out कर लिया using long division method using long division method तो 35 का square root आपके पास आ गया कितना आ गया 5.9 प्लस 30 तो 35.4 प्लस 30 कितना हो गया 65.4 मीटर स्केर वो पूरे ट्राइंगल का आ गया इसका तो कितना आ गया था 30 मीटर स्केर और इसका कितना आ गया 35.4 मीटर स्केर तोनों के area आ गए दोनों को प्लस कर देंगे तो पूरे quadrilateral का area आ जाएगा ठीक है वही सेम चीज है जो हम Iran's formula 12.1 chapter में पढ़ा था exercise में पढ़ा था वही सेम हमने 12.2 में भी हम उसका यूज करेंगे है तो आज आप इसको अच्छे से एक पर करके देखना इसके बेस जो टू थी कोशन होंगे बनते हैं उसकी मैं आपको एक अच्छे से पीडियाफ बना के दूँगा दन आप उसको इसको सॉल करके देखना इसी के साथ साथ आपने 12.1 अभी complete नहीं किये क्योंकि मैंने उसकी पीडियाफ नहीं दी थी आपको तो कल उसकी भी पीडियाफ दे देंगे और इसके भी कॉश्टन साप बना के देखना ओके स्टूए लेक्टर के अंदर हम इसके नेक्स्ट जो आगे की कॉश्टन से टोटल 9 कॉश्टन से तू या थी कॉश्टन साथ complete हो जाएंगे नेक्स लेक्टर में हम इसको cover-up कर लेंगे ओके स्टूए बूल लग एंड टेक केर बाए